भारत के कश्मीर में गुरुवार को हुए हमले में CRPF के 40 से ज़्यादा जवान शहीद हो गए इस चरमपंती हमले की जिम्मेदारी जैशे महम्मद संगटन ने ली है इस आत्मगाती हमले के लिए 21 साल के कश्मीरी युवक आदिल एहमद जिम्मेदार है गुरुवार को 300 किलो विस पोटगों से भरी एक कार CRPF के काफिले में घुज गई और काफिले के बस को उड़ा दिया इस हमले का कनेक्शन सिधे सिधे पाकिस्तान से जोड़ा गया है हमले के बाद नरेंदर मोदी जी ने पाकिस्तान पे हमला करते हुए उहें सिधी सिधी धमकी दे थी आज उसी धमकी और आरोपों के जवाब देते हुए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने एक प्रेश कॉन्फॉरेंस की है दोस्तो आईए देखते हैं पुल्वामा अटैक पर इमरान खान इस प्रेस कॉन्फरेंस में क्या बोलते है उस कॉन्फरेंस से और उनकी विजिट से इसके उपर चली जानी थी इसलिए जब क्राउंट प्रेंस वापस कहें मैं आपके सामने जवाब दे रहा हूँ और मैं यह हिंदुस्तान गर्मन के लिए जवाब दे रहा हूँ पहले तो आपने पाकिस्तान पे लगा दिया जो हम इतनी देर से प्लैन कर रहे थे कोई एहमत भी इस तरह का वाक्या करेगा अपनी कॉन्फरेंस को सेबटाज करने के लिए और अगर यह ना भी होती उनकी विज़े पाकिस्तान को इससे क्या फाइदा है क्यों पाकिस्तान इस स्टेज के उपर जब पाकिस्तान स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है हमारे पास हमने पंदरा साल की देश्टगर्दी की जंग जिसमें सत्र हजार पाकिस्तानी मारे गए है एक देश्टगर्दी नीचे जा रही है अमना रेस्टिबिलिटी हा रही है हम क्यूं कोई है इस तरह का इससे हमें फाइदा क्या है और मैं ये भी सवाल पूछा चाहता हूं हंदोस्तान की कावर्मन्ट से के अगर आपने माजी के अंदर ही पसे रहने है और हर बारी किसी किसम का कोई किश्मीर में सानिया हूँ आपने पाकिस्तान को जिम्मदा ठ्रा देना है तो बजाए ये कि आप किश्मीर का मसदा उसकी तरफ को डायलॉग शुरू को आगे बढ़े ये तो बार बार पाकिस्तान को एक विपिंग गॉय बनाए रखेंगे आप मैं आपको वाज़ तोर पे कह रहा हूँ कि ये निया पाकिस्तान है ये नई माइंड सेट है नई सोच है हम ये समझते हैं कि हमारे इंटरिस्ट में है कि ना हमारी जमीन से कोई जाके बाहर देश्ट गर्दी करें और ना बाहर से आगे कोई पाकिस्तान में देश्ट गर्दी करें हम स्टेबिलिटी चाहते हैं तो मैं आज हिंदोस्तान की गर्मन को ओफर कर रहा हूँ किसी किसम की आप तैकिकात करवाना चाहते हैं इस इंसिडेंट में कि कोई पाकिस्तानी इसमें मुलवस था, हम त्यार हैं अगर आपके पास कोई actionable intelligence है, कि पाकिस्तानी involved है, वो हमें दे मैं आपको guarantee करता हूँ, कि हम action लेंगे और action इसलिए नहीं लेंगे कि हमें किसी के pressure है action इसलिए लेंगे, कि ये पाकिस्तान से दुश्पनी कर रहे हैं अगर कोई पाकिस्तान की जमीन इस्तमाल कर रहे हमारे से ये दुश्पनी है ये हमारे interest के खलाफ है, और दूसी चीज़, जब भी हिंदुस्तान से हम dialogue की बात करते हैं हिंदुस्तान की precondition होती है कि पहले देश्पनी की बात की जाए मैं आपको ये कहता हूँ कि हम देश्पनी की बात करने के लिए त्यार है देश्पनी ये एक सारे खिते का issue है और हम बिलकुल त्यार हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि इस खिते में देश्पनी खतम हो पाकिस्तान वो मोलक है जिसको सबसे ज़्यादा देश्पनी से नुकसान हुआ है सतरजार पाकिस्तानी मारे के हैं देश्पनी में हमारा सौ अरब डॉलर से ज़्यादा नुकसान हुए बात करने के लिए लेकिन मैं आपसे आखर में दो चीज़े कहना चाहता हूँ देखें हिंदुस्तान में एक नई सोच आनी चाहिए एक इंट्रिस्पेक्शन आनी चाहिए कि क्या वज़ा है किश्मीर के नौजवान उस इंतहा पे पहुंच चुके है जो मौत का उनका खौफ ही उतर गया है कोई तो वज़ा होगी क्या आप समझते हैं कि ये वन डैमेंशनल ओप्रेशन जल्म करना मिलिटरी के जरीए मसला हल करना क्या ये अगर आज तक कामियाब नहीं हो तो आगे कामियाब हो जाएगा अगर आज अफ़ानस्तान के अंदर सत्रा साल के बाद सारी दुनिया ये तस्रीम कर बैठी है कि मिलिटरी सिलूशन नहीं है और बातचीत से डायलॉग से मसला हाल होगा क्या हिंदुस्तान में इसके पर डिसकेशन नहीं होनी चाहिए और दूसी चीज़ हम हंदुस्तान में सुन रहे हैं आवाजें सुन रहे हैं मीडिया पे सुन रहे हैं पॉलिटिशन्स की आवाजें आ रही हैं कि पाकिस्तान को सबक से खाना चाहिए पाकिस्तान के उपर बदला लेना चाहिए स्ट्राइक करनी चाहिए पहले तो कौन सा दुनिया का कानून किसी भी एक शक्स या मुलक को जज जूरी और एक्सेक्यूशनर बनने की अजाज़त देता है ये कौन से इंसाफ के नजाम में है दूसी चीज आपका अलेक्शन का साल है और हम समझते हैं का इलेक्शन में ये बड़ी बूस मिलेगी कि अगर पाकिस्तान को सबक सकाया जाए अगर आप ये समझते हैं कि आप पाकिस्तान के ओपर किसी किसम का हमला करेंगे पाकिस्तान रिटैलियेट करने का सोचेगा नहीं पाकिस्तान रिटेलियेट करेगा पाकिस्तान कोई और दूसरा रास्ता नहीं होगा रिटेलियेट करने के बगार जवाब देने के बगार और उसके बाद बात किदर जाती है हम सब जानते हैं कि जंग शुरू करना आसान है शुरूर करना तो जंग इंसन के हाथ में होती है लेकिन जंग खत्म करना इंसन के हाथ में नहीं होती है ये किदर जाएगी बात ility अला Church जानता है इस लिए में ये उमीद रहता हूं कि better sense will prevail हम इसमें अकल करेंगे हिक्मत ung altre करेंगे और ये मसला जो आखर में हल होगा जिस तरह अफगानस्तान में ये भी डायलॉग और बात्ची के हम दो